Hello friends, welcome my channel in zibs creation. देखिए सूट की साइड में से बचे हुए कटिंग में से मैंने ये थोड़ा हैवी पर्स बनाया है।
देखिए मैंने ये फैब्रिक लिया है, यहाँ पर ये देखिए गिल्टर, ये कढ़ाई वाला फैब्रिक है जो सूट की इसमें साइड में से ये बिल्कुल देखिए इतना सा पीस बचा हुआ है। तो इस पीस से ही हम आज पर्स बनाने वाले हैं, जिसका मैं आपका मेजरमेंट बता देती हूँ। यहाँ से इसका मेजरमेंट देखिए करीब 11 इंच 0.5 इंच के बराबर है और यहाँ से इसकी जो लेंथ है देखिए यहाँ पर ये 20 इंच के पास है। तो इसी के साइज़ का हमें मैं लाइनिंग यूज़ कर रही हूँ और इसी के साइज़ का हमें ये फोम शीट, मैंने ये फोम शीट ली है। अब पहले हम इसको यहाँ पर इसकी शेप को कट कर लेते हैं। शेप को कट करने के लिए इसको इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम पहले यहाँ पर एक सेंटर में निशान लगा लेंगे। उसके बाद जहाँ से ये खुला साइड है, खुले साइड से हमें यहाँ पर 3 इंच पे एक निशान यहाँ लगाना है और इन दोनों निशान को मिलाते हुए हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। देखिए मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी है। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद इस लाइन पे हमें यहाँ पर कट कर लेना है। देखिए यहाँ पर ये मैंने ये कट कर लिया है। कट करने के बाद देखिए इसकी शेप यहाँ से कुछ इस तरीके से हो गई है। आप यहाँ पर राउंड शेप में या रेक्टेंगल भी रख सकते हो। मैंने यहाँ पर ये ट्रायंगल शेप में इसको कट कर लिया है। अब हमें यहाँ पर ये देखिए फोम शीट और लाइनिंग ली है। पहले मैं फोम शीट और लाइनिंग को अटैच कर रही हूँ। इसको चारों तरफ से पहले मैं इसको अटैच कर लेती हूँ। देखिए मैंने इसको यहाँ से ये चारों तरफ से इसको स्टिच कर दिया। इसको स्टिच करने के बाद हम इसको एक यहाँ से एक बार फोल्ड करेंगे कि हमें यहाँ पर कितना पर्स फोल्ड करना है उतना फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे। पहले मैंने जो ये फोल्ड किया है मैं उसको मेजरमेंट बता देती हूँ। यहाँ से इसका मेजरमेंट 6.5 इंच है। देखिए एक निशान मैं एक बार यहाँ लगा देती हूँ, छोटा सा निशान यहाँ लगा लिया है और एक निशान यहाँ पर अंदर की साइड से जहाँ पर हमने फोल्ड किया है, देखिए यहाँ पर ये फोल्ड किया है, यहाँ पर हमने ये दो निशान लगा लिए। अब हमें यहाँ पर इतने पार्ट में पॉकेट लगानी है। ये पॉकेट लगाने के लिए मैंने ये सेम लाइनिंग का यूज़ किया है। यहाँ पर इसका मेजरमेंट है, ये देखिए यहाँ पर ये 6.5 इंच ही है और जो इसकी लेंथ यहाँ से ली है वो इसके बराबर की रखी है मैंने यहाँ पर। तो ये देखिए यहाँ पर इसकी लेंथ बराबर की है और उसके बाद मैंने ये इसी की लेंथ का ये फैब्रिक लिया है, लेकिन इसकी जो विड्थ है यहाँ पर ये 2 इंच की है, ये 2 इंच का फैब्रिक है ये यहाँ पर। तो हमने ये दो फैब्रिक ये लिए, इन दोनों के बीच में हमें जिप को ऐड करना है। तो मैंने ये जिप ली है। जिप का साइज है जो इसकी लेंथ कम है, देखिए यहाँ से इसकी लेंथ कम है 8.5 इंच है, यानी इस फैब्रिक से हमारी लेंथ कम है। तो हमें इस जिप को इस फैब्रिक की लेंथ बराबर करने के लिए इसके हम साइड्स में जिप को पहले लॉक करेंगे। देखिए इस तरीके से छोटा सा पीस लेना है जिसका मेजरमेंट यहाँ से ये 2 बाई 2 इंच का है। ये यहाँ पर हमें मैंने ये 2 पीस लिया है। एक साइड से लॉक करने के लिए देखिए इस तरीके से जिप को पहले एक फैब्रिक के ऊपर रखना है, उसके बाद दूसरे फैब्रिक को उल्टा रखते हुए इस जिप के ऊपर रखना है और इसको हमें यहाँ से इसको स्टिच कर लेना है। देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टिच कर दिया है। अब इसको इस तरीके से ओपन करेंगे दोनों पीस को और यहाँ पर हम इसको अपर स्टिच करते हुए आप यहाँ पर भी इसको सिलाई से स्टिच कर लीजिए। देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टिच कर दिया है। जो भी हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे दोनों साइड से।
देखिए यहाँ से हमारी जिप लॉक हो चुकी है। इसी तरह हम दूसरी साइड भी जिप को यहाँ पर भी इसको लॉक कर लेंगे। देखिए हमारे दोनों साइड से जिप लॉक हो चुकी है। देखिए हमारे यहाँ ये बैक के बराबर की यहाँ पर इसका साइज हो गया। जिप हमारी छोटी थी तो हमारे देखिए बिल्कुल ये बराबर हो गया है। अब हमें इन दोनों पार्ट्स को में जिप ऐड करना है। तो जिप ऐड करने के लिए जिप को हम इस तरीके से बीच में रखेंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से रखते हुए हम इसको यहाँ पर स्टिच कर देंगे और दूसरे वाले पार्ट को इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम इसको यहाँ पर इसको स्टिच कर देंगे। इस तरीके से एक यहाँ स्टिच कर लेंगे। देखिए मैंने इसको यहाँ से ये स्टिच करके यहाँ पर यहाँ जिप ऐड कर ली है। जिप ऐड करने के बाद जो हमने फैब्रिक में यहाँ पर निशान लगाया था उस निशान पे ही हमें इस वाली पॉकेट को यहाँ रखना है। पहले ऊपर वाला जो निशान लगाया था पहले हम ऊपर वाले निशान के ऊपर यहाँ रखेंगे और इसको यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर ये स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद जो हमारा यहाँ पर निशान लगाया था अब इस निशान पे स्टिच करना है। तो हमें इसको यहाँ से जितना भी हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा है उस फैब्रिक को इस तरीके से अंदर फोल्ड करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर ये सारा फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर एक स्टिच लगा देंगे। देखिए यहाँ पर भी स्टिच हो चुका है। स्टिच होने के बाद यहाँ पर ये देखिए हमारी पॉकेट बन के रेडी है। हमारी यहाँ की अंदर की पॉकेट बन चुकी है। अब हमें यहाँ पर जो हमने फैब्रिक, जो हमारा मेन फैब्रिक हमने कट किया था उस फैब्रिक को इसके ऊपर रखना है। नीचे से हम बिल्कुल बराबर रखेंगे। ये देखिए यहाँ से नीचे से हम बराबर रखेंगे और ऊपर तक जो भी हमारा ये एक्स्ट्रा पार्ट है हम इसको अभी नहीं कट करेंगे, हम इसको यहाँ पर स्टिच करने के बाद कट करेंगे। तो हम इसको इस शेप में नीचे हमें स्टिच, बिल्कुल नीचे स्टिच नहीं करना है, इसको हमें यहाँ से इस तरीके से स्टिच करना है। फिर यहाँ पे ये ट्रायंगल में और फिर वापस नीचे से ये स्ट्रेट में स्टिच कर लेना है और ये वाला पार्ट हमें ओपन रखना है। और साथ ही साथ हमें ये देखिए मैंने यहाँ पर ये गोल्डन डोरी ली है रेडीमेड। आप यहाँ पर कोई भी जिप या चैन वगैरह कुछ भी यूज़ कर सकते हो। मैं देखिए यहाँ पर इसको डबल करके आपको मेजरमेंट बता देती हूँ इसका मेजरमेंट कितना है। यहाँ से मैंने इसको डबल कर लिया है। डबल करने के बाद देखिए यहाँ पर इसका जो मेजरमेंट है ये 21 इंच के आ रहा है, 21 इंच, यानी टोटल हमारे यहाँ पर ये 42 इंच की डोरी है। तो इस डोरी को हम पहले ही स्टिच कर लेंगे जिससे हमारी डोरी है, इस डोरी को हमें जहाँ पर हमने ये जिप लगाई थी जिप के साइड में ही इस डोरी को हमें यहाँ रखना है, इसको यहाँ पर स्टिच करना है और साथ साथ स्टिच होते हुए हम इसको अंदर की तरफ इसको स्टिच कर लेंगे। और दूसरे वाले पार्ट को हमें जिप को पूरे, सॉरी जिप को नहीं, डोरी को हमें इस तरीके से अंदर रखना है और दूसरे साइड वाली डोरी को भी हमें यहाँ पर इस तरफ जिप पे लगा लेना है। एक यहाँ पर स्टिच करना है और एक हमें यहाँ पर स्टिच कर लेना है। बाकी डोरी को हम अंदर रखेंगे जिससे हमारी डोरी स्टिच ना हो जाए। और उसके बाद हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से पूरे में स्टिच कर लेना है। देखिए मैंने इसको यहाँ से ये देखिए स्टिच कर लिया। स्टिच करने के बाद जो हम ये एक्स्ट्रा पार्ट है हम इसको कट कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर ये कट कर लिया है। अब यहाँ पर हम थोड़े छोटे छोटे कट लगा लेंगे जिससे हम इसको सीधा करेंगे तो हमारी अच्छी से इसके अंदर फिनिशिंग आ जाए। कॉर्नर्स को, हल्के हल्के कॉर्नर्स को भी हम कट कर लेंगे।
कट लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ से इसको सीधा कर लेंगे। इसको देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद ये देखिए यहाँ से हमारा जो डिज़ाइन था bag का जो हमने कट के वो इस तरीके से इसकी शेप आ गई है। यहाँ पर देखिए ये डोरी भी लग गई है हमारी। यहाँ पर देखिए मैंने ये मैग्नेट लिया है, इस मैग्नेट को लगाएंगे। तो पहले मैं यहाँ पर जो इस साइड वाला ये मैग्नेट होता है, पहले हमें यहाँ पर सेंटर में पहले यहाँ पर मैग्नेट लगा लूँगी। तो मैं इसको देखिए इस तरीके से अंदर की साइड से एक इस तरीके से हैंड डाल लेंगे और यहाँ पर सेंटर में देखिए इस तरीके से पहले आप छेद कर लीजिए, नहीं तो आप इसी से आप इस तरीके से इसको कट कर लीजिए। देखिए इस तरीके से इसको अंदर इसको प्रेस कर लीजिए। देखिए प्रेस करने से ये कुछ निशान इस तरीके से हो गया। निशान होने के बाद अब मैं यहाँ पर इससे इसकी हेल्प से थोड़े से इसमें कट लगा लेती हूँ, जिससे ये आसानी से मैग्नेट अंदर चला जाए। देखिए अंदर इसको मैंने अंदर डाल दिया। अंदर डालने के बाद हम इसको अंदर इस वाले फैब्रिक में नहीं डालना है, सिर्फ हमें इस वाले फैब्रिक में डालना था लाइनिंग में और फॉर्म के साथ। अब जो भी है अंदर की साइड ये वाले, हम इसको अंदर की साइड से इसको पंच कर लेंगे। देखिए मैंने इसको यहाँ पर इसे पंच करके इसको सेट कर लिया है। बाहर की तरफ भी हमारा कुछ भी नहीं दिख रहा है। अब हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, कुछ पार्ट को फोल्ड करेंगे, दोनों पार्ट को इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसको पूरे में यहाँ तक इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए मैंने इसको यहाँ से स्टिच करके इसको पैक कर दिया है। अब हमें यहाँ पर जहाँ से हमारी पॉकेट थी वहाँ से इसको इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हम इसको यहाँ पर स्टिच करेंगे। यहाँ पर स्टिच करते हुए इसको हमें यहाँ पर भी अपर स्टिच कर लेंगे। इस तरीके से जिस तरीके शेप है बस उसी शेप में इसको स्टिच करते हुए हम यहाँ तक पूरे में नीचे तक आ जाएंगे। देखिए मैंने इसको यहाँ से देखिए इस शेप में इसको स्टिच कर लिया है। यहाँ से मैंने अच्छी सी फिनिशिंग दे दी है। यहाँ पर देखिए हमारा यहाँ पर इस तरीके से ये bag बन के रेडी है। बस हमें यहाँ पर जो मैग्नेट लगाई यहाँ पर भी अब लगानी है। तो इसको लगाने के लिए देखिए ये मैग्नेट को लेंगे हम। देखिए पहले हम इस पर एक निशान लगा लेते हैं जिससे हमें पता चल जाए कि यहाँ पर ये कहाँ आएगा। ये देखिए इस तरीके से हमें ये, अब इसको मैं यहाँ पर ये पंच कर देती हूँ। देखिए यहाँ पर ये हल्का सा बिल्कुल निशान हमारा ड्रॉ हो चुका है। तो यहाँ पर ही हम इस तरीके से इसको इस तरीके से पूरे में इसमें यहाँ निशान पहले इसको कर लेते हैं इसे पंच करके। अब हम यहाँ पर इसके आसपास थोड़ा सा अब इसको हम इसके अंदर डाल देंगे।
देखिए यहाँ पर मैंने ये मैग्नेट को डाल लिया है। यहाँ के जो पीस बाहर आ गए आपको थोड़ा दिख नहीं रहा होगा। अब इसकी जो नीचे की प्लेट है हम उसके अंदर इसको मैग्नेट को डाल देंगे और डालने के बाद हम इसको यहाँ पर जिस तरीके से इसको पंच किया था वैसे ही हम इसको भी पंच कर लेंगे। ये देखिए पंच करने के बाद हमारी मैग्नेट लग चुकी है। यहाँ से इस तरीके से लॉक हो जाएगा और हमारा bag बनके बिल्कुल रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज का वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.